हेलो दोस्तों, welcome to Seed IT Solution YouTube channel. आज की वीडियो में आप लोगों के लिए एक कमाल की अपडेट मैं लेके आया हूं। आईआईटी रुड़की की तरफ से आप लोगों को Internship ऑफर की जा रही है, जिसमें पर वीक 2500 का स्टाइपेंड भी ऑफर किया जा रहा है, मतलब ten thousand rupees per month per month stipend आपको ऑफर किया जा रहा है। इसमें आपको आईआईटी में आ, के प्रोफेसर से सीखने का मौका मिलेगा, कई सारी चीज़ों को जानने का मौका मिलेगा, प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे होंगे जो भी लोग दोस्तों खासकर रिसर्च बेस्ड अपना आगे करियर देख रहे हैं, जैसे एमटेक करना चाह रहे हैं या फिर आगे पढ़ाई करना के लिए बाहर जाना चाहते हैं, एम एस एम एस करना चाहते हैं, उनके लिए तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है ही। प्लस अगर आप अगर आईटी के स्टूडेंट हैं, सीएसआईटी के स्टूडेंट हैं या फिर आप अल्टीमेटली प्लेसमेंट की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को भी इसका ज़रूर हिस्सा बनना चाहिए। आईआईटी रुड़की की तरफ से जो अपॉर्चुनिटी आई है, कैसे आप अप्लाई कर पाएंगे, ये सारा चीज़ वीडियो में डिटेल में हम बात करेंगे। अप्लाई करने का मौका यहाँ पे आपको ऑफर कितने दिन के लिए हो रहा है और अप्लाई करने का प्रोसेस जो होगा वो सब चीज़ वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक करिएगा। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ पे आपको ऐसे अपडेट मिलते रहते हैं। ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि इस तरह के अपडेट आपसे कभी भी मिस ना हो दोस्तों। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ, ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके जाता हूँ। तो इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों spark dot A C dot in, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पार्क 2024 का अनाउंसमेंट आ गया है। ये हर साल आईआईटी रुड़की के द्वारा लॉन्च किया जाता है, जिसमें दोस्तों वो लोग जो कि आईआईटी रुड़की से पढ़ाई नहीं कर रहे हैं बल्कि और किसी कॉलेज से पढ़ाई कर रहे हैं, इंडिया के जो A I C T approved colleges हैं उनके द्वारा उनके लिए Internship होती है। Internship आप देख सकते हैं प्रोग्राम एट आईआईटी रुड़की, जिसमें आपको 2500 पर वीक का स्टाइपेंड आपको ऑफर किया जाएगा। साथ में आपको प्रोजेक्ट यहाँ पे फंड किया जाने वाला है। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों प्रोग्राम का ऑब्जेक्टिव है दोस्तों रिसर्च एक्सपोजर देना स्टूडेंट्स को, ताकि दोस्तों वो आईआईटी रुड़की के जो प्रोफेसर उनके साथ मिलकर काम कर पाए और अपने स्किल सेट्स को भी आगे डेवलप कर पाए। तो अगर बात कर लीजिए दोस्तों कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो मैं आपको बता देता हूँ। आप देख सकते हैं जो लोग अभी करंटली पढ़ाई कर रहे हैं और जिन्होंने दोस्तों कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं और एटलीस्ट 2 सेमेस्टर ऑफ है ना यूजी कंप्लीट कर लिया है, मतलब जो भी लोग दोस्तों सेकंड सेमेस्टर क्लियर कर चुके हैं, थर्ड सेकंड ईयर में है, थर्ड ईयर में, फोर्थ ईयर के, फर्स्ट ईयर को पास आउट जो हो चुके हैं वो सेकंड ईयर, थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर के होंगे, वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। डिसिप्लिन की बात कर लीजिए दोस्तों तो B R B, B Tech, M S C, M A के स्टूडेंट इसमें एलिजिबल होने वाले हैं। कुछ मिनिमम सीजी की क्राइटेरिया रखे गए हैं, जैसे कि दोस्तों जो लोग आईटी, आईआईटी या फिर दोस्तों आईएससी से अपनी पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, जो टीयर 2 टीयर 3 कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, उनके पास दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि 8 या 8.5 का आपका सीजीपीए होना चाहिए। ये काफ़ी बड़ा क्राइटेरिया है जिसमें बहुत सारे लोग शायद यहाँ से ही हट जाएंगे। अगर आपका सीजीपीए 8 या 8.5 नहीं होगा तो आप इसमें एलिजिबल नहीं होंगे, आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते इस केस में। साथ में अगर बात कर लीजिए दोस्तों अप्लाई करने का क्या तरीका होगा और क्या गाइडलाइन यहाँ पे दी गई है, आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि आप जब इसमें अप्लाई करेंगे तो आप लोग को एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना, वो ऑनलाइन पोर्टल ही ऑनलाइन ही अप्लाई कर रहे हैं, वो सारा चीज़ आपको बताऊंगा अभी आगे। और इसमें दोस्तों आप लोगों को देख सकते हैं कि आपको मार्कशीट भी, जो भी आपकी मार्कशीट आई है उसकी जो भी ट्रांसक्रिप्ट है उसको सबमिट करना होगा और फोटोग्राफ्स आपको सबमिट करने होंगे। 500 वर्क में रिसर्च स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा और एक से दो पेज का रिज्यूम बनाना पड़ेगा, है ना। और नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आप लोगों को कॉलेज से लेना पड़ेगा। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट चाहिए आप लोगों को। ये Internship क्यों चाहिए, क्यों आप रिसर्च में आगे जाना चाहते हैं, इसके ऊपर एक अच्छा आंसर प्रिपेयर कर लीजिएगा। गूगल की हेल्प ले सकते हैं, बहुत सारे आंसर्स डले हुए हैं जहाँ पे आप इसके बारे में देख सकते हैं और यहाँ पे आप है ना आंसर दे सकते हैं। साथ में फोटोग्राफ आपको अटैच करने पड़ने वाले हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे ये भी बताया गया है कि आप लोगों को मेंशन करना पड़ेगा फाइव फैकल्टी मेंबर का नाम, है ना, list of faculty member interested in having summer intern. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, IIT Roorkee में आप जब आप इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे उस समय आप लोगों को इनकी जो प्रोफेसर हैं, जो आप जिनके अंडर आप ये है ना Internship करना चाहते हैं, उनके नाम आपको दिए जाएंगे। उनमें आप लोगों को करना क्या होगा, उनमें से पांच लोगों का नाम चूज करना पड़ेगा और वहाँ पर आपको ये डिटेल है ना आ, उनका डिटेल भरना पड़ेगा। वो आपको कैसे पता चलेगा उन प्रोफेसर का नाम, वो भी आगे बताता हूँ मैं आपको। इसके अलावा दोस्तों आपको एकोमोडेशन का तो फैसिलिटी नहीं मिलेगा, वो आप लोगों को अपने अपने से खर्चा करना पड़ेगा एकोमोडेशन का आप लोगों को दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों इंस्टीट्यूट की आईडी की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये बेसिक डिटेल यहाँ पे बताया गया है। अप्लाई करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा। अप्लाई करने का लिंक डिस्क्रिप्शन पे आपको जब मिलेगा तो यहाँ से आप दोस्तों लॉगिन पे जाइएगा। लॉगिन पे अगर आप जाते हैं तो लॉगिन स्टूडेंट का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे आप लोगों को अपना डिटेल साइन अप कर लेना है और डिटेल डालना है। फिर आपसे पूरे फॉर्म्स को फिल करने के लिए बोला जाएगा, उस पूरे फॉर्म्स को फिल कर देना है। साथ में आपको ये भी बता दूं दोस्तों कि आप यहाँ पे अगर जाते हैं तो टीम का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा। तो इनके पास जो टीम है दोस्तों, इनसे लिंक्डइन आप कनेक्ट करके चाहें तो इनसे बात कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों कुछ फैकल्टी एडवाइजर्स भी आपको दिख रहे हैं। और इसके अलावा अगर आप चाहें दोस्तों तो एफ ए क्यू सेक्शंस को ज़रूर विजिट करिएगा कि कौन से ईयर पास आउट होने वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं, किस तरीके से आपको सारी चीज़ें पता चलेगी, ये सारा चीज़ इसमें आपको बताया गया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन पे अवेलेबल है। आई होप वीडियो पसंद आई होगी, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि सब इसका एडवांटेज उठा पाएँ। थैंक यू सो मच दोस्तों।